जी नमस्कार सभी को आज की बड़ी खबर आई है सामने पाकिस्तान विज घगर पाकिस्तान तक पहुंचा पानी साथ साल बाद जो गगर का पानी है पाकिस्तान तक पहुंच गया है इतनी बारिश हुई है अब की बार भारत के अंदर कि पाकिस्तान तक पानी पहुंच गया है साथ साल बाद इसकी पूरी जानकारी पढ़ लेते हैं क्या खबर आई है आप सभी के लिए साथ साल बाद पाकिस्तान तक पहुंचा गगर नदी का पानी आज की बड़ी खबर है आप सभी के लिए कि पाकिस्तान तक पहुंच गया है गगर नदी का पानी इतना बराव हो चुका है पानी का गगर नदी के अंदर लगतार चलती आ रही है गगर नदी इसकी पूरी जानकारी क्या है पढ़ लिते हैं इस बार अधिक बरसात ओने से गगर में निरंतर पानी चल रहा है जो लंबे समय से पनी चल रहा है गगर नदी के अंदर वो पाने अब पाकिस्तान तक पहुँच गया है साथ साल बाद ये आप सभी के लिए बड़ी खबर है कि पाकिस्तान में साथ साल बाद पानी पहुँचा है गगर नदी का पूरी खबर पढ़ लेते हैं हिमाले की पहाड़ियों हिमाचल पंजाब हर्याना में हो रही बरसाथ के करण इस बार गगर नदी में पिछले करीब एक महा से लगतार पानी का बहाओ जारी है नदी में लगतार पानी चलने से साथ साल बाद नदी का पानी पाकिस्तान में प्रवेश कर गया है करीब साथ साल बाद ऐसा मौका आया है जब नदी में बिना रुकावट लगतार पानी का बहाओ जारी है हनुमानगड में नदी का पानी बीएसफ की चोकियों से होता हुआ पाकिस्तान में प्रवेश कर गया है पानी सिवाली की पाड़ियों से होता हुआ चंडिगड पंजाब के संगरूर खनोरी हर्याना में जाखल रतिया सरसा होते हुए हनुमानगड में प्रवेश करता है वहीं से पिली बंगा सूर्थगड जेतसर से अनूपगड होते हुए पाकिस्तान में चला जाता है इस पानी से हनुमानगड वेगंगा नगर में एक लाख हेक्टेर फसलों को फाइदा होता है साथ ही पाकिस्तान में भी फसल उत्पादन बढ़ जाता है यह आप सभी के लिए बड़ी खबर है कि यह पानी पाकिस्तान तक पहुंच गया है साथ साल बाद यह आज की बड़ी खबर थी आप सभी के लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर कर देना थैंक यू